मैं मदुच ओधरी, Associate Professor in Government लोहिया कॉले चूरू आज हम साइटोलोजी में राइबोसॉम्स पर चर्चा करेंगे राइबोसॉम्स ऐसे सेल ओर्गनल्स हैं जहां प्रोटीन का संसलेशन किया जाता है सन 1955 में कूशिका द्रवे में GS पैलेड ने कुछ एपारदर्शी कंड देखे और इन्हें राइबोसॉम्स का नाम दिया ये राइबो नूकलियो प्रोटीन के कंड होते हैं तथा इनका आकार 150 से 200 एंग्स्ट्रॉम तक होता है और इनमें लगबग 50% प्रोटीन और 50% आर अने पाया जाता है ये युकरियोटिक सेल्स में अंतह प्रदर्वी जालिका की वाहिये सतह पर पाया जाते हैं और प्रोकरियोटिक सेल्स में कूशिका द्रवे में स्वतनत रूप से बिखरे रहते हैं राइबोसॉम्स की संख्या वैसगंता कोशिका के घटक RNA एवं कोशिका की बेसोफिलिक प्रकृति पर निर्भर करती है राइबोसॉम्स की संख्या कोशिकाओं में लगभग 10 to the power 5 तक होती है राइबोसॉम्स कोशिका द्रवे में प्रोटीन संसलेशन के स्थल होते हैं ये के किंद्रक से आए MRNA को ग्रहन करते है और फिर कोशिका द्रवे से एमीनो अमलों को संखठित कर MRNA के अनुरूप प्रोटीन का संसलेशन करते हैं राइबोसॉम्स मुक़्ेटे प्रोटीन संसलेशन का कार्य करते हैं इसलिए इन्हें इंजन आफ्दा सेल या कोशिका की कड़ोंते हैं यह 40% से 60% राइबोसॉमल आरेने और इसके अलावा जो बाकी प्रतीशत है उसमें अनेक प्रकार के प्रोटीन से मिलकर बने होते हैं आरेने का प्रतीशत क्यूंकि इसमें काफी ज्यादा होता है इसलिए हम इनको राइबोसॉम्स कहते हैं प्रोकेरियोटिक को में राइबोसॉम्स अंत्यप्रदर्वी जालिका से जुड़े रहते हैं नवनिर्मित अंत्यप्रदर्वी जालिका में राइबोसॉम्स अनुपस्थित होते हैं और जैसे जैसे अंत्यप्रदर्वी जालिका में व्रधी होती है राइबोसॉम्स उसके साथ जुड़ते जा क्योंकि ribosomes दो sub unit से मिलकर बने होते हैं लार्ज sub unit होता है किसमें एक small sub unit होता है और जब protein का संसलेशन किया जाता है सक्रिय रूप जब इसका होता है तो दोनों sub unit जोड़े हुए रहते हैं दोनों उपिकाईएं जोड़ी होती हैं और जब सक्रिय नहीं होते protein sensation के लिए तो ये दोनों subunits अलग अलग रहते हैं तो इसका जुड़ना और इनका अलग होना ये दोनों अंतर परिविर्थित संरचनाएं होती हैं जैसा कि हम यहां देख रहे हैं ये राइबोसम की दोनों subunits जुड़े हुए हैं और इस प्रकार ये दोनों subunits अलग हो जाते हैं उपिकाई ये जब जरूरत नहीं होती हों और सक्रे नहीं होते हैं राइबोसम प्रोटीन संसलेशन के लिए फिर ये सब मिलकर जो राइबोसमल sub units है उनका एक pool बन जाता है cell में और जब जारूरत होती है दोबारा सक्रिय होती है कोशी का protein sensation के लिए तो ये दोनों sub units फिर re-associated हो जाते हैं दोबारा ये जुड़ जाते हैं इन दोनों sub units का पुनहे जुड़ना इस प्रकार होता है कि उसमें एक small sub unit और एक large sub unit वो कोई भी इस pool से select होता है ये ज़रूरी नहीं होता कि जो दोनों sub units small और large पहले जुड़े हों वो ही दोबारा जुड़े तो इस प्रकार से cytoplasm में protein sensation की सक्रियता के आधार पर जो ribosomes के small और large sub units हैं वो जुड़ते और अलग होते रहते हैं और ये निरंतर होने वाली प्रक्रिया होती है प्रोकेरियोटिक कोशिका में ribosomes प्राय गुच्छों के रूप में पाये जाते हैं जिस प्रकार हम यहाँ पर देख रहे हैं तथा इन अवस्थाओं में ये poly ribosomes या polysomes कहलाते हैं हम इने irgosomes भी कहते हैं इन ribosomes से बने poly ribosomes protein sensation की क्रिया में सक्री रूप से भाग लेते हैं तथा आपस में एक RNA रंजुक यानि strand से बंधे रहते हैं ribosomes का इनकी उपिकाईयों में विगटन तथा इन उपिकाईयों का पुनर गठन protein sensation से संबंदित प्रक्रिया है यहां हम देख रहे हैं दो subunits ribosomes के यह small subunit है और यह large subunit है जैसा कि यहां पर हम देख रहे हैं यह small subunit का head है और यह उसका basal part है बेस है उसका उसी प्रकार यह जो large subunit है इसमें एक central protuberance होता है यह इसका base part होता है यह इसके lateral arms है यहां पर इसमें एक vaulted sheet है यह और इस प्रकार यह दोनो subunits आपस में जुड़कर एक पूरा ribosome निर्मित करते हैं ribosome की जो दोनो उपिकाईया हैं जो large subunit और small subunit है इनका जुड़ना और इनका अलग होना यह magnesium iron की सांदरता पर निर्भर करता है अगर magnesium iron की सांदरता कम होती है तो यह दोनों उपिकाईयां प्रथक हो जाती है और अगर magnesium iron की सांदरता अधिक होती है तो यह दोनों उपिकाईयां जोड़ जाती है इस प्रकार जो magnesium iron की सांदृता है वो राइबोसोम के निर्मान को प्रेडित करती है structure अगर हम इसकी देखें तो जैसा हम यहाँ देख रहे हैं यह प्रोकेरियोटिक और यूकेरियोटिक राइबोसोम की जो संरचना है उसमें मूल भूत अंतर क्या है वो हम देख रहे हैं यहाँ पर यह प्रोकेरियोटिक राइबोसोम की दोनों यूनिट है यह यूकेरियोटिक राइबोसोम की दोनों यूनिट है प्रोकेरियोटिक सेल्स में इन दोनों साइस का जो लेंथ है इसका वो लगबग 290 एंग्स्ट्रोम होता है जबकि eukaryotic cells में ये 300 से 340 एंग्स्ट्रॉम तक इनकी लंबाई होती है चोड़ाई prokaryotic cell में 210 एंग्स्ट्रॉम होती है जबकि eukaryotic cells में ये 200 से 240 एंग्स्ट्रॉम तक इनकी चोड़ाई होती है ribosomes को हम उनके sedimentation coefficient यानि अवसादन गुणांक के अधार पर विभेदित करते हैं तो जो prokaryotic cells है उसमें 70S टाइप के ribosomes और eukaryotic cells में 80S टाइप के ribosomes पहे जाते हैं जो 70S ribosomes है उसकी small unit 30S और large unit 50S होती है 80S यानि eukaryotic cells में ribosomes की small unit 40S और large unit 60S यानि 60 sedimentation coefficient वाली होती है इन दोनों प्रकार के उपकाईओं में जो large और small sub units हैं उनमें उपस्थित RNA तथा protein आपस में बंधे हुए तथा एक जटिल क्रम में व्यवस्थित रहते हैं यहां हम एक 70S यानि prokaryotic cell के ribosome को देख रहे हैं तो यह इसकी large sub unit है यह central protuberance यह base है इसका यह lateral arm है यह vaulted sheet है और यह इसका small sub unit है इसमें हम देख रहे हैं यह इसका head part है यह इसका base या body जिसको हम कहते हैं और large sub unit का जो vaulted sheet है यहां एक tunnel form हो जाता है यह एक tunnel form हो रहे हैं और यह जो tunnel इसमें form होता है यहां से mRNA इसमें enter करता है जब protein synthesis start होता है और यह ribosomes हैं वो mRNA के साथ जब दोनों units attach होती है तो इस तरह से mRNA इसके अंदर इस tunnel से enter होता है और उसके साथ यह attach हो जाती है फिर एक तरफ से यह mRNA जो read किया जाता है और free होता रहता है और दूसरे साथ से यह हम देख रहे हैं polypeptide chain है वो निर्मित होती रहती है यह इसके दोनों sites हैं जो इसमें पाए जाते हैं A site और P site एक amino acid होता है जहां पर amino acid से जोड़ते हैं और एक peptidyl site होती है जहां से जो polypeptide chain है वो free होती है यहाँ पर जैसा कि हम देख रहे हैं यह बहुती simplified structure है इसके दोनों sub units का और यहाँ पर हम इसको देख रहे हैं कि यह molded structure किस तरह से हमें दिखता है जब यह molecular होता है cell में तो हमें किस प्रकार से नजर आता है यह इसके अलग-अलग sites यहाँ पर हम देख रहे हैं यह small sub unit है यह large sub unit इसके साथ attach है और इस large sub unit में यहाँ पर यह इसका peptidyl site या P site है यह A site है जहाँ पर aminoasis आकर जुड़ते हैं फिर यह shift हो जाते हैं P site पर और यहाँ से polypeptide chain जो है वो free हो जाती है exit हो जाता है MRNA binding site यह है इसमें जैसा हम यहाँ पर देख भी रहे हैं कि यह MRNA है और यह polypeptide chain यहाँ से free हो रहा है chemical composition अगर हम ribosomes का देखें तो ribosomes के मुखे घटक या आव्यव RNA तथा protein जो इसके small और large subunits जो हैं इसमें लगबग समान अनुपात में पाये जाते हैं ribosomes में lipid का जो घटक या आव्यव है वो प्राय नहीं पाये जाता इसमें पाये जाने वाला धनात्मक आवेश RNA के रनात्मक आवेश को उदासीन करने में सक्षम नहीं होता अत्य है ribosome पूर्ण रूप से रनात्मक होते हैं तथा धनायनों और छारी रंजकों को बांधे रखते हैं ribosome RNA अत्यधिक folded रूप में पाये जाता है और इसका लगबग 70% जो पार्ठ है वो दोहरा कुंडलित प्रकार का होता है जो hairpin लूप के समान हमें नजर आता है इस तरह से नजर आता है प्रोकेरियोटिक कोशिका में अर्थाथ 70S ribosomes में ribosomal RNA तीन प्रकार के होते हैं 23S, 16S और 5S प्रकार के जिसमें 23S और 5S ribosomal RNA 50S subunit यानि large subunit में पाये जाते हैं और जो 16S ribosomal RNA है वो small subunit यानि 30S subunits में उपस्थित होता है जो यूकेरियोटिक सेल्स है या जिसको हम कहें 80S ribosomes हैं उनमें ribosomal RNA चार प्रकार के होते हैं 28S, 18S, 5.8S, 5.8S और 5S प्रकार के जिसमें से जो 28S हैं, 5.8S हैं और 5S ribosomal RNAs ये large subunit में पाये जाते हैं और जो 18S ribosomal RNA है वो छोटा subunit जो small subunit है 40S उसमें पाया जाता है ribosomal RNA के अलावा इसमें proteins की भी मात्रा पाये जाती है proteins भी अलग-अलग तरह के पाये जाते हैं तो जैसा हम यहां देख रहे हैं जो 70S ribosoms हैं उसमें जो large subunit है उसमें 23S ribosomal RNA और 5S ribosomal RNA पाये जाता है और उसके साथ लगबग 31 टाइप के protein पाये जाते हैं उसी तरह जो small subunit है उसमें 16S ribosomal RNA और लगबग 21 टाइप के protein पाये जाते हैं जो eukaryotic cells हैं उसमें 18S ribosomals पाये जाते हैं उसकी large subunit जो 60S है उसमें 28S ribosomal RNA 5.8S ribosomal RNA और 5S ribosomal RNA पाये जाते हैं इसमें जो nitrogenous base हैं उनकी संख्या लग अलग होती है जैसा हम यहां देख रहे हैं इसमें लगबग 5000 हैं 5.8S ribosomal RNA में लगबग 160 nitrogenous base हैं और 5S ribosomal RNA में 120 nitrogenous base pairs पाये जाते हैं तो 60S ribosomal 60S subunit में इन तीन प्रकार के ribosomal RNA के साथ लगबग 45 प्रकार के proteins और जो small subunit है उसमें 18S ribosomal RNA जिसमें लगबग 2000 base pairs पाये जाते हैं उसके साथ लगबग 33 type के protein पाये जाते हैं 70S prokaryotic ribosom का अनुभार यानि molecular weight 2.7 x 10 to the power 6 dalton और 18S eukaryotic ribosom का molecular weight 4 x 10 to the power 6 dalton होता है ribosoms में 50 से 55 प्रकार के जटिल protein जिने हम core protein भी कहते हैं वो core protein के रूप में ये protein पाये जाते हैं जिनकी इनके निर्मान में महत्वपून भूमिका होती है Biogenesis of ribosoms यानि जैवजनन उसका किस प्रकार होता है यानि उसका उदभव किस प्रकार होता है तो ribosomal RNA का जो Biogenesis या जैवजनन है वो RNA प्रोसेसिंग का एक महत्वपून और इस्पस्टु धारन है Ribosomal RNA का एक बड़ा 45S अनू पहले निर्मित होता है जिसमें लगभग 14,000 नुक्लियोटाइड्स होते हैं Ribosomal RNA जीन को एक लंबे प्रिकरजर RNA में ट्रांस्क्राइब किया जाता है जिसे 18S, 28S और 5.8S RNA में विभाजित किया जाता है ये हम यूकेरियोटेक सेल की बात कर रहे हैं जहां पर 18S ribosome पाया जाता है इस विदलन यानि कलिवेस प्रक्रिया में लगभग 50% प्रिकरजर RNA नुक्लियोलस के भीतर डिग्रेड हो जाता है और जो प्रोसेसिंग की प्रक्रिया है उसके दौरान कई घटनाएं सम्मिलित होती है जो प्रारंभ में DNA से ये सारा जो बायोजनेसिस है ribosomal RNA जो निर्मित होते हैं वो निर्मित होते हैं नुक्लियोलस पार्ट में नुक्लियस का वो पार्ट जिसे हम नुक्लियोलस कहते हैं नुक्लियोलस वास्तों में नुक्लियस का वो पार्ट है जहां पर ये हम देख रहे हैं नुक्लियस है हम देखें और यहां पर chromatin substance रहता है तो जो ये क्रोमोजॉम है इन क्रोमोजॉम में एक primary construction पाया जाता है, प्रथम संकुचन पाया जाता है, जिसको हम कहते हैं centromere इस centromere के अलावा कुछ ऐसे ribosomes होते हैं, जहाँ पर दितिय संकुचन भी पाया जाता है और यह जो secondary construction या दितिय संकुचन पाया जाता है, यह वो छेतर होते हैं जहाँ पर ribosomal RNA निर्मित होते हैं DNA से और इन छेतरों को क्योंकि यहाँ पर जो बहुत बड़ी संख्या में या कहें बहुत बड़ी मात्रा में ribosomal RNA निर्मित हो रहे होते हैं तो यह जो places हैं वो dense नजर आते हैं nucleus में और यह जो dense places होते हैं nucleus में इन ही को हम nucleus कहते हैं तो nucleus में या कहें कि DNA के वो पार्ट जहाँ पर ribosomal RNA निर्मित हो रहे होते हैं वो nucleus हैं और nucleus में ribosomal RNA फॉर्म होते हैं तो जो 40S ribosomal RNA फॉर्म होता है एक gene से इस ribosomal RNA को spacer RNA के stretch द्वारा अलग किया जाता है और जो प्रतिलेखन का क्रम है इसमें या कहें कि जो transcription का जो क्रम इसमें होता है वो 5 dash end से 18S, 5.8S और 28S ये 3 dash end के और इस क्रम में बढ़ता है 45S RNA मिथाइलेटेड होता है और 45S nuclear RNA के ये मिथाइलेटेड अनू Nucleolus में मौझूद आवश्यक प्रोटीन से संबंद होते हैं उससे जुड़ जाते हैं ये और ये ribonucleoprotein molecular particle निर्मित करते हैं जिनने हम ribonucleoprotein अनू कन कह सकते हैं 45S Nucleolar RNA प्रोटीन के साथ कई मध्यवर्ती चरणों के माध्यम से स्प्लिट होता है और 32S और 18S में परिवर्तित हो जाता है इस प्रकार 18S अनू अपने प्रोटीन अनू के साथ मिलकर तुरंत साइटो प्लाजम में पहुंच जाता है और 32S RNA लगभग 40 मिनट तक नूकलियोलस में रहता है और फिर 28S RNA और 5.8S RNA में विदलित हो जाता है क्लिवेज उसका हो जाता है वो चेंज हो जाता है साइटो प्लाजम में प्रवेश करने से पहले ये 30 मिनट तक लगभग नूकलियोलस में रहता है 5S ribosomal RNA Nucleus के बाहर संसलेशित होता है Nucleus के बाहर नहीं Nucleus के बाहर Nucleus वो जगह है DNA का वो पार्ट है जहां पर ribosomal RNA ज्यादा तर मात्रा में जो हम देख रहे हैं 28S ribosomal RNA 5.8S ribosomal RNA और 18S वहां पर निर्मित हो रहे हैं लेकिन जो 5S ribosomal RNA वो Nucleus के बाहर DNA के दूसरे पार्ट से ट्रांस्क्राइब होता है और इसके जीन गुनसुत्र के Nucleus Organizer Reason यानि Nucleus आयोजक छेतर से सटे होते हैं अपने प्रोटीन के साथ 18S ribosomal RNA Nucleus को Nucleus पोर से बाहर निकलता है छोड़कर Nucleus को और साइटो प्लाजम में प्रवेश करता है जहां ये प्रोटीन के साथ राइबोसom के छोटे सब यूनिट 40S बनाता है साइटो प्लाजम में प्रवेश करने के बाद 28S ribosomal RNA 5S ribosomal RNA ये दोनों 5.8S ribosomal RNA के साथ 60S sub-unit बनाने वाले प्रोटीन के साथ संयुक्त हो जाते हैं तो जो क्लिवेश इसका होता है उसको हम जिस प्रकार यहां देख रहे हैं सबसे पहले जो ट्रांस्क्राइब होता है वो 45S ribosomal RNA फर्म होता है जिसका क्लिवेश यहां होता है स्प्लीट होकर 41S ribosomal RNA में जो दफ्स दो सब-units में डिवाइड होता है 32S और 20S 20S बाद में इसका क्लिवेश हो जाता है 18S में यह कनवर्ट हो जाता है और जो 32S है उससे दो भाग बनते हैं 28S और 5.8S प्रोकेरियोर्स में 23S, 16S ribosomal RNA एक इकाई के रूप में ट्रांस्क्राइब होते हैं लेकिन इतनी तेजी से इनमें प्रोसेसिंग होती है कि प्रिकर्जर ribosomal RNA का हम पता नहीं लगा पाते जैसा कि हम यहाँ पर देख सकते हैं जो अभी हमने देखा प्रोकेरियोर्स में यहाँ पर फिर हम एक प्रोकेरियोर्स एक सेल के 70S ribosom को देख रहे हैं यह 70S ribosom के दो यूनिट हैं स्मॉल सब यूनिट, लार्ज सब यूनिट और इसका मॉलिकुलर वेट 2.7 इंटू 10 to the power 6 डाल्टन है इसका साइज जैसा हम पहले भी देख चुके हैं 200 एंग्स्ट्रॉम इसकी लेंथ रहती है इसमें दो सब यूनिट हैं एक लार्ज सब यूनिट 50S स्मॉल सब यूनिट 30S स्मॉल सब यूनिट का यहां पर जो जैसा हम देख रहे हैं कि इसमें डबल यह कॉइल्ड भी रहता है बहुत इसमें कॉइलिंग होती है जैसा यहां पर देख रहे हैं आसानी से नजर आ रहा है और जो स्मॉल सब यूनिट है इसमें 16S राइबोसॉमल आर य Catalunya के साथ 21 स्पेसिफिक राइबोसॉमलड पूटीन्स है जो लार्ज सब यूनिट है इसमें 23S राइबोसॉमल आर यननी 5S राइबोसॉमल आर यनने और लगग 34 टाइप के स्पेसिफिक राइबोसॉमल पूटीन्स है अलग-अलग molecular weight हम इनका देख सकते हैं 16S ribosomal unit का molecular weight है 0.6 into 10 to the power 6 dalton 23S ribosomal RNA का molecular weight है 1.2 into 10 to the power 6 dalton 5S ribosomal RNA का molecular weight है 4 into 10 to the power 4 dalton Eukaryotes में ribosom को nabic में assembled किया जाता है 45S RNA तेजी से protein से जुड़ता है और लगभग 80S का एक कंड बनाता है जिससे हमने देखा था बाद में कि cleavage होता है splitting होती है और फिर ये अलग-अलग उसके जो large और small subunits बनाता है ribosomal protein का संसलेशन आंसिक रूप से nucleolus के अंदर और आंसिक रूप से cytoplasm में होता है जो protein है cytoplasm में संसलेशित protein nucleolus में कठे होता है और ribonucleoprotein अनुकणों में ribonucleoprotein molecular particles में इनका उपियोग किया जाता है जो बाद में ribosomes का निर्मान करते है function अगर हम देखें तो ribosomes का कार्य कोशिका में protein के संसलेशन से ही संबंदित होता है तो इस प्रकार हमने देखा कि ribosomes की क्या संरचना है और उनका chemical composition क्या है और उनके कार्य क्या है thank you तो इनके का उनका उनका क्या हमने तो